आजाद रणवीर नवापुर से सिद्धार्थ बच्छाव, इन दोनों का सवाल ऐसा है कि ये जो श्री gajanan maharaj है तो ये भी क्या संत थे?
और सिद्धार्थ बच्छाव।
शिरडी के साईं बाबा है, फिर स्वामी समर्थ है, ये संत थे, इनके चमत्कार है, उसके बारे में क्या है? gajanan maharaj जी की पोथी तो मैं बचपन से पढ़ते आया हूं। मेरे माँ का नियम था कि पोथी का एक अध्याय पढ़े बगैर पानी भी नहीं पीना, और उसको समय नहीं मिलता था। सुबह में उसको दस बजे स्कूल में जाना पड़ता था, बहुत काम रहते थे। तो मेरे पर जिम्मेदारी थी कि रोज एक नया अध्याय उसको सुनाऊं, वो अपना काम करते करते सुने और बाद में पानी पीकर अगर अपना सब दिन भर का काम शुरू करे। तो गजानन की पोथी तो मेरे जीवन का हिस्सा रही है बचपन से। जब मुझे इस विषय में मैं काम करने लग गया, ध्यान में आया, तो gajanan maharaj की पोथी निकाल कर मैंने फिर से देखी, उसमें प्रस्तावना थी, खापर्डे नाम के गृहस्थ की प्रस्तावना थी, अमरावती के बहुत बड़े विद्वान हैं। उस प्रस्तावना ने उस, उसमें लिखा था कि दासगणु ने ये पोथी लिखी है। दासगणु ने कहा है कि gajanan maharaj ऐसा उपदेश करते थे, वैसा उपदेश करते थे, वैसा उपदेश करते थे, लेकिन मैं जब भी gajanan maharaj को देखा है, मैंने मिला हूं, तो gajanan maharaj कुछ बोलते नहीं थे। वो जो बड़बड़ करते थे वो किसी को समझता भी नहीं था। इसलिए गणगण गणात बोते वगैरह वगैरह ये मंत्र जो इन्होंने निकाला है वो तो मैंने कभी उनके मुंह से सुना नहीं है। लेकिन दासगणु एक भक्त आदमी है, उन्होंने भक्त अपनी श्रद्धा के आधार पर ऐसे मतलब निकाले। ये उस पोथी की प्रस्तावना में लिखा है कि gajanan maharaj कुछ बोल नहीं सकते थे, उनको कुछ समझता नहीं था, ऐसे वो व्यक्ति थे जो भाषा भी ठीक ढंग से बोल नहीं सकते थे। gajanan maharaj की पोथी में अलग-अलग ढंग के वर्णन है। वो वर्णन पढ़ने के बाद में ध्यान में आ जाता है कि क्या होने चाहिए। एक फोटोग्राफ है जिसमें लोकमान्य तिलक अकोला की सभा में और gajanan maharaj बाजू में बैठे हैं, और लोकमान्य तिलक आए थे जन जागरण के लिए, स्वतंत्रता आंदोलन के लिए। तो मैं पहले से सवाल पूछते आया हूं कि gajanan maharaj में इतनी शक्ति थी कि रेलवे को रोक दे, लोगों की समस्याएं सुलझाए, और उसी पोथी में लिखा है कि gajanan maharaj ने आशीर्वाद दिया, इसलिए लोकमान्य तिलक ने तुरुंग में, जेल में गीता रहस्य लिखा। ये पोथी में उल्लेख।
यानी गीता रहस्य क्यों लिखा गजानन अपने लोकमान्य तिलक ने? क्योंकि gajanan maharaj ने उनको कहा, आशीर्वाद दिया। खुद ही लिख सकते थे, लोकमान्य तिलक के जरिए लिखने की क्या आवश्यकता थी? वो छोड़ दीजिए ना। मेरा सीधा सवाल है कि रात दिन घूम रहे हैं लोकमान्य तिलक, लोगों का जनजागरण कर रहे हैं, स्वतंत्र आंदोलन के लिए प्रयास कर रहे हैं, बार बार जेल में जा रहे हैं, तो gajanan maharaj उनको पूछ सकते थे, भाई क्या कर रहे हो तुम, क्यों इतनी मेहनत करते हो? तब वो शायद बताते हैं कि भाई इस देश में ब्रिटिशों का साम्राज्य है, उनको हमको यहाँ से हकालना है और इसलिए मैं इतनी मेहनत ले रहा हूँ। तब शायद पहली बार gajanan maharaj के ध्यान में आ जाता है, ऐसा अपने देश में ब्रिटिशों का राज्य है, ठीक है, मेरी आध्यात्मिक शक्ति का मैं उपयोग करता हूं, हटो यहां से सब ब्रिटिश, और एक दिन में तुरंत बोल देते और सबके सब ब्रिटिश भारत से गायब हो जाते। हुआ, आशीर्वाद दिया, इसलिए गीता रहस्य लिखा, जो आदमी बोल नहीं सकता था, ऐसा प्रस्तावना में लिखा है खापर्डे जी ने, गजानन महाराज के पोथी के प्रस्तावना में। अब प्रस्तावना हटा दिए अभी वो, मैं जब बार बार ये बात रखने लग गया लोगों के सामने तो, तो gajanan maharaj का इसमें कोई दोष नहीं। gajanan maharaj कुछ बोल नहीं पाते थे, कुछ कर नहीं पाते थे, बाकी लोगों ने उनको बाबा बनाया। शिरडी के साईं बाबा की बात अलग है। शिरडी के साईं बाबा लोगों का एक अच्छा काम करने वाले व्यक्ति थे, लोगों की सेवा करते थे, कोई भी उनको कोई भी काम बताता था वो काम करते थे। बाद में चमत्कार उनके साथ में जोड़े गए। ये चमत्कार कैसे जोड़े जाते हैं, इसके लिए मैं हमेशा गाडगे महाराज का उदाहरण देता हूं। इसीलिए आज के समापन में मैंने वो उदाहरण दिया कि जो गाडगे महाराज इतने क्रांतिकारी विचार रखते थे, अगर कोई उनके पैरों पर माथा टेकने को आए तो उसको लट से मारते थे, मेरे पैर क्यों पड़ रहा है तू, मेरे पैर पर माथा मत टेक, भगवान के पैरों पर माथा टेक, अपने माता पिता के पैरों पर माथा टेक, लेकिन मेरे पैरों पर माथा नहीं टेकने का। इस व्यक्ति ने अपने सारे जीवन में कई धर्मशालाएं निर्माण की, स्कूल कॉलेजेस निर्माण किए, लोगों से एक एक पैसा इकट्ठा कर कर, वो बिल्कुल गरीब थे, उनके पास में कोई पैसा वगैरह नहीं था, लेकिन एक भी मंदिर अपने जीवन में कभी उन्होंने निर्माण नहीं किया। इतना Rational आदमी, उनके बारे में उमाले गुरुजी पोथी लिखते हैं जो चमत्कारों की भरमार है, कई चमत्कार उसमें, मैंने तो कोई तीन चार ही चमत्कारों का उल्लेख किया आपके सामने। तो फिर gajanan maharaj की पोथी में क्या लिखा होगा दासगणों ने, और फिर शिरडी के साईं बाबा के बारे में कैसे चमत्कार हमने फैलाए होंगे, ये कहने की आवश्यकता है।
इस दुनिया में कोई भी चमत्कार नहीं कर सकता, ऐसा संत ज्ञानेश्वर ने साढ़े सात सौ साल पहले लिख के रखा है। योग याग विधि येणे नभे सिद्धि, वायाची उपाधि दंभ धर्म। किसी को सिद्धि प्राप्त नहीं होती, चमत्कार का सामर्थ्य प्राप्त नहीं होता, ये झूठा धर्म है। ये स्ट्रेट वे संत ज्ञानेश्वर 700 साल पहले कह चुके हैं। उन्हीं के नाम को चमत्कार जड़ दिए हमने। ये चमत्कार कैसे जड़े जाते हैं, इसके कई उदाहरण मैं देते आया। तो इसलिए कोई भी इन संतों ने चमत्कार नहीं किए हैं, ये सब चमत्कार हमने उनके साथ में जड़ दिए हैं और इनको संत उपाधि लगाना गलत है। संत की व्याख्या जो की है विनोबा जी ने, जो समाज को इंसानियत की ओर चार कदम आगे ले जाता है उसको संत कहते हैं। इस व्याख्या में ये कोई भी नाम बैठता नहीं है। आप शिरडी के साईं बाबा की इतनी तारीफ कर सकते हो कि वो अच्छे काम करने वाले व्यक्ति थे, किसी ने कहा ये काम कर दो, कर देते थे। गांव में ऐसे कुछ अच्छे लोग होते हैं जिनकी लोग हमेशा केयर करते हैं, उनका खान पान देखते हैं और कोई भी काम वो करते हैं। किसी की अड़चन है, जरा लकड़े फोड़ दे तो लकड़े फोड़ देंगे, सब्जी लेके आ तो सब्जी लेके आएंगे। ऐसा कम काम करने वाले एक व्यक्ति थे वो। ये उन्हीं के चरित्र में सब मिलता है, यानी बड़े चढ़ाए चमत्कारों से भरे भरे चमत यानी चरित्र में नहीं। मेरे एक मित्र उसमें पीएचडी कर रहे थे शिरडी के साईं बाबा पर, उन्होंने ही सब रिपोर्टिंग मुझे किया है। मैंने कहा था ये सब लिखेगा तू? मैं बोले लिखने की कोशिश करूंगा, लेकिन मेरे खुद के जो गाइड है वो कहाँ तक मान्यता देंगे इसके बारे में मुझे डाउट है, क्योंकि किसी भी एस्टेब्लिश व्यक्ति के बारे में कुछ अलग से लिखना बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो ये हमारे समाज की धारणा है, मैंने भूमिका ली इसलिए मैं ओपनली बोल सकता हूँ। लेकिन gajanan maharaj की कोई उसमें गलती नहीं, उन्होंने कभी कहा नहीं, क्योंकि वो बोल ही नहीं सकते थे, बोलने उनकी क्षमता के बाहर की चीज थी, ऐसा खुद खापर्डे जी ने लिख के रखा है। तो जिस व्यक्ति को भाषा ही नहीं आती है, बोल ही नहीं सकता है, तो उसको दोष तो दे नहीं सकते हैं, इसलिए उनको इसलिए दोष नहीं दिया जा सकता। शिरडी के साईं बाबा को उनके मृत्यु के बाद ही लोगों ने इतना बड़ा बाबा बना दिया और मनोज कुमार ने उनको पूरे देश में पहुंचा दिया, तो उनको क्या दोष दे, इसलिए उनको भी दोष नहीं दिया जा सकता है। दोष देना है तो बाकी लोगों को देना है। तो इसलिए ये अलग से कुछ बोलने की इसमें आवश्यकता नहीं है। फिर से मैं एक बार रिपीट करूंगा, इस दुनिया में कोई भी चमत्कार नहीं करता है, किसी में भी चमत्कार करने की क्षमता नहीं होती है। जो भी हम चमत्कार सुनते हैं या तो वो ठगी होती है, बदमाशी होती है, या फिर भक्तों के अंधविश्वास में से निकली हुई चीजें होती है।
और कुछ नहीं होता है। इतना हम ध्यान में रखेंगे।